Welcome to GlamWorldTalks. आज सुबह सुबह ही हम सब के बीच में एक, एक काफ़ी सैड और शॉकिंग न्यूज़ सामने आया। हमें ये खबर मिली कि poonam pandey जो एक्ट्रेस और मॉडल थी वो हमारे बीच अब नहीं रही। जी हाँ दोस्तों, poonam pandey जिन्होंने लॉकअप में MunawarFaruqui के साथ सफ़र तय किया था, वो फिनाले हफ्ते के एक हफ्ते पहले घर से बाहर निकली थी लॉकअप में। और उसके बाद अभी जब MunawarFaruqui जो है bigg boss 17 के अंदर था तो उन्होंने कॉन्स्टेंटली MunawarFaruqui को काफ़ी सपोर्ट किया बाहर से भी। poonam pandey की मौत की खबर ने जो लोग भी poonam pandey को जानते थे और पूरी की पूरी इंडस्ट्री, उसके बीच में काफ़ी एक शौक और मातम का माहौल बना दिया। लेकिन इसके साथ ही poonam pandey की मौत ने हमारे समाज की एक काफ़ी काली तस्वीर भी हमारे सामने पेश की है। इस वीडियो में हम उसके बारे में भी बात करेंगे। poonam pandey का जन्म 1991 में हुआ था और मात्र 32 साल की उम्र में वो दुनिया से चली गई। आज सुबह सुबह सबसे पहले poonam pandey की Instagram प्रोफाइल पे उनके मैनेजर और उनके फैमिली ने एक पोस्ट डाल के इस बात की कंफर्मेशन दी कि poonam pandey सर्वाइकल कैंसर से पीड़ित थीं और सर्वाइकल कैंसर की वजह से ही उनकी मौत हो गई। poonam pandey की मौत उनकी होम टाउन कानपुर में हुआ, जहां पर वो अभी गई हुई थी। आज से ठीक 4-5 दिन पहले poonam pandey ने अपना लास्ट इंटरव्यू दिया था और उस इंटरव्यू में भी उन्होंने MunawarFaruqui को बिग बॉस में फिनाले में जीत के लिए काफ़ी बधाई दी थी। MunawarFaruqui को जो उन्होंने सपोर्ट किया था उस इंटरव्यू का एक क्लिप जो है वो आप अभी यहाँ देख लीजिए एक बार।
मैं, मैं डे वन से munawar को सपोर्ट कर रही थी और आप तो जानते ही हैं। And, uh, I knew this समय कि ये जीतेगा। मैं उसके लॉकअप में 3 महीना रही हूँ। I know that brain. मैं, मैं पह-, तभी बोलती थी, आज भी बोलती।
तो आपने देखा कि poonam pandey कैसे MunawarFaruqui को सपोर्ट कर रही थी। ये तो उनका लास्ट वीडियो था। उससे पहले भी थ्रू आउट तीन साढ़े तीन महीने जब तक MunawarFaruqui अंदर रहा बिग बॉस के, poonam pandey MunawarFaruqui को सपोर्ट करते रही थी। जैसे ही इस बात की खबर आई, MunawarFaruqui ने भी ट्वीट करके इस बात पे एक शॉकिंग रिएक्शन दिया और MunawarFaruqui ने कहा कि I am shocked कि ऐसा ये खबर आया है। और उसके बाद MunawarFaruqui ने ये भी कहा कि poonam pandey एक बहुत ही अच्छी इंसान थी। MunawarFaruqui के अलावा लॉकअप में करणवीर वोरा भी थे, उन्होंने भी ट्वीट करके काफ़ी अपना एक शॉक और सैडनेस को दिखाया अपने ट्वीट में। उन्होंने भी poonam pandey के लिए ट्वीट किया और कहा कि मुझे अभी तक ये खबर पे भरोसा नहीं हो रहा है, उम्मीद करता हूँ कि शायद ये खबर झूठी साबित हो जाए। लेकिन फैक्ट ये है कि ये खबर झूठी नहीं है, ये कंफर्म है, poonam pandey अब हमारे बीच नहीं है। उसके अलावा एक्ट्रेस पूजा भट्ट है, उन्होंने भी ट्वीट करके कहा कि मैं उनको पर्सनली तो नहीं जानती थी, लेकिन 32 साल इतनी कम उम्र किसी की इस दुनिया से जाने की नहीं होती है। इसी बात के साथ हमारे बीच में एक इम्पॉर्टेंट सवाल आ जाता है कि हमारी ज़िंदगी का कोई भी भरोसा नहीं है, कब हमारी लाइफ चली जाए। poonam pandey मात्र 32 साल की थी। हमने कोविड के दौरान भी देखा है कि कितने छोटे-छोटे उम्र के बच्चे, कितने छोटे-छोटे उम्र के नौजवान जो हैं इस दुनिया से अचानक से चले गए हम सबके बीच में से। तो इस लाइफ का कोई भरोसा नहीं है और हम अपनी पूरी लाइफ जो है एक रैट रेस में निकाल देते हैं।
ऐसी चीज़ों के पीछे भागते भागते निकाल देते हैं जिसका अंत में कुछ भी मतलब नहीं बनता। जब हम इस दुनिया से जाते हैं हमारे साथ कुछ भी नहीं जाता। तो हम जब तक इस धरती पे हैं हमें प्यार बांटना चाहिए, लोगों के लिए मदद करनी चाहिए, एक अच्छी और एक पॉजिटिव, एक खुश लाइफ जीने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन लोग जो है चारों तरफ नफ़रत फैलाने में और घृणा करने में, हिंसा करने में पूरी की पूरी अपनी लाइफ इस पे बर्बाद कर देते हैं। और हमारा समाज जो है वो इतना बद से बदतर होता जा रहा है। यहाँ पे आज एक किसी की जान गई है, poonam pandey मात्र बत्तीस साल की उम्र पे जान गई हैं, लेकिन इधर आप कुछ कमेंट्स देखिए, उनके मौत पे भी कुछ लोग कह रहे हैं ऑसम, बहुत अच्छा हुआ, हमने उनका एक ऐप का सब्सक्रिप्शन लिया था वो हमारा वेस्ट हो गया। ऐसी ऐसी घटिया और नीच जो है कमेंट्स आपको देखने को मिलेगा किसी के मौत पर भी। ये बात फैक्ट है कि poonam pandey ने कुछ एडल्ट फिल्म्स, कुछ एडल्ट सीन्स किए हैं, लेकिन किसी आदमी को अपने घर चलाने के लिए क्या करना पड़ता, किस मजबूरी में क्या करना पड़ता है, वो किसी को नहीं पता। poonam pandey ने पैसे कमाने के लिए और अपने पूरे घर को सहारा देने के लिए, क्योंकि उनके घर में और कोई भी कमाने वाला नहीं है, उनके फादर नहीं है, उनकी माँ के लिए, सबको सहारा देने के लिए उनको जो सही लगा उन्होंने किया। उसके आधार पे हम कोई इंसान अच्छा है या बुरा, ये बात हम बिल्कुल भी जज नहीं कर सकते। एक इंसान, बहुत अच्छा इंसान भी एक बुरे परिस्थिति में कुछ वैसी चीज़ें कर सकता है जो कि वो एक्चुअल में नहीं करना चाहता। लेकिन जब किसी की मौत हो जाती है तो बुरे से बुरा इंसान भी जो होता है किसी के मौत पे थोड़ी सहानुभूति दिखाता है। बचपन से आज तक हम लोग यही देखते आए हैं। लेकिन अब ये हमारे समाज को, हमारी सोसाइटी को क्या हो गया है कि किसी की जान गई है और उस पे भी लोग मज़े ले रहे हैं, उस पे भी लोग खुशी मना रहे हैं, जश्न मना रहे हैं कि अच्छा हुआ मर गई। ये देखना काफ़ी दुखद है और हम बस यही उम्मीद कर सकते हैं कि किसी की मौत का मजाक ना उड़ाया जाए। लाइफ का कोई भरोसा नहीं है, आज उनकी मौत हुई है, कल आपकी भी होगी। दुनिया में कोई भी अमर नहीं है। आप, मैं, बड़े से बड़ा सेलिब्रिटी, बड़े से बड़ा राजनेता, आज न कल सबको इस दुनिया से जाना है। तो क्यों किसी के लिए दिल में इतना नफ़रत भर के आप रखें कि किसी के मौत के बाद भी आपको खुशी हो रही है और जश्न आप मना रहे हैं। तो बस इसी बात के साथ इस वीडियो को हम एंड करते हैं। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.